ये बात और है कि अगर हम दो दिन भी लगातार घर पर रहें तो छुट-पुट-मुट-भेर तैह है जो भी वक्त हम साथ गुजारते वो जिन्दकी की किताब में खुशियों का नया पन्ना जोड़ता गया आपका साथ मेरे लिए दुनिया की सबसे बड़ी खुशी है और ये बात आप अच्छी तरह जानते हैं मैं हर नई ड्रेस पहन कर आपसे पूशती रहूँगी मोटी तो नहीं लग रही हूँ ना शिकायत करती रहूँगी आप कभी मेरी तारिफ नहीं करते हो मासिक पत्रिकाओं में छपी बचकानी प्रश्ना वलिया क्या पती आपको प्यार करते हैं? क्या आपके लिए सर्प्राइज गिफ्ट लाते हैं? क्या हर रोज आपको I love you कहते हैं ऐसे तमाम सतही सवालों के चार विकल्पों में टिक करते हुई आप से लड़ती रहोंगी कि आप मुझे प्यार नहीं करते फिर कहोंगी आपकी शादी तो फना से परिचे की जिस भी महान विरांगना लड़ाकु महिला का नाम हरवडी में मेरे जहन में आ जाए होनी चाहिये थी फिर आपको पता चलता ये आधार हीन लगू पानी पत युद्य हर संसकारी भारतिय पतनी का जन्ब से धरिकार है बीवियां सिर्फ एक दिन अपनी हथेली पर महंदी से पती का नाम लिखवा आ जन्ब पती के बैंक पेपर्स के नौमिनी कॉलम में नाम लिखवाने का हक पा जाती है हजारों की अनापशनाप शॉपिंग करने के बाद पुरानी टीशर्ट स्वेटर के अंदर पहन बचत की सलाहा दे मित्वेई आर्थिक सलाहकार बनती है जब हम पहली बार मिले थे तब संयोग से हम दोनों के कपड़ों का कलर नीला था ये वो उम्र थी जब ड्रेस की मैचिंग से ज़्यादा रोमांटिक बात दुनिया में कुछ और हो ही नहीं सकती थी सहेलियों के पास भी उस परिधान मैचिंग जैसे महत्वहिन मुद्दे पर गंभीर चर्चा करने के लिए भरपूर वक्त और सराहे थी जहां मेरी शर्तानियों की वज़े से घर पर मेरे नाम म धु का उल्टा उच्चारित कर पुकारा जाता था धूम और आपके दबंग सभाव के कारण आपको जिस नाम से बुलाते हैं वो मैं यहां नहीं लिख पा रही हूं शादी के पहले सभी को चिंता थी कि आप बहुत एकांत प्रिय हैं और हमारे घर के मेले जैसे माहोल में कोई महमान एक दिन के लिए रुख जाए तो भीर भार की वज़े से यक्ष प्रश्न होता था फिर कौन-कौन कहां-कहां सोएगा शादी के बाद मैं दिन भर सासु मासे आपके बच्पन के किस्से सुनाने को कहती थी हम दोनों के सुभाव में जमीन आस्मान की अर्समानता है किसी भी हास्यस्पद मुद्दे पर जहां मुझे लोट-पोट घंटों हसी आती रहती है वहां आपका काम एक स्माइल से चल जाता है बिस्तर पर मेरे सिर्हाने कीट्स, शैली वर्ड्सवर्थ की मकमली कविताओं से लेकर अमरता प्रीतम तक की सपनी ली दुनिया मिलेंगी वहीं आपकी बुक शल्फ बिजनस मेनेजमेंट की मनहोस नीरस किताबों से भरी है फेस्बुक में लोगों द्वारा अपनी बीवियों की तस्वीर के साथ रोमेंटिक आप अक्सर बोलते हो कि बीवी के लिए लव फील हो रहा है तो बीवी को बताना छोड़ फेस्बुक में दुनिया को बता रहे हैं आपके मताबिक प्रेम साजेदारी और दर्शन का विशे है सारवजानिक प्रदर्शन का नहीं आपकी इस परिपक्वता को समझने में मुझे लंबा वक्त लगा मगर इतने सालों में आप मेरे संग गोवा की टिटोज पार्टी एंजॉय करने लगे और मैं आपके साथ बस्तर के बीहर विरान जंगलों को महसूस करना सीथ गई आप तो ये हाल है कि मेरी एकान प्रियता देखकर आप कहते हो कि मधु को एक कमरे में बंद करने के साल भर बाद भी दरवाजा खोलेंगे तो वे खुद में व्यस्त मिलेगी शादी के बाद हमारी पहली नौग जौफ मुझे आज भी अच्छे से याद है आप टीकी बहस के बाद सुबा सुबा गुस्से में घर से निकल गए थे रात तक मैं घर पर अकेली बैट टीवी देखती आपका इंतजार करती रही जैसे ही गेट पर आपकी गाड़ी की आवाज आई मैं फट टीवी आफ कर दौरती हुई बैडरूम में अंधेरा कर बिस्तर में लेट गई मानो मुझ दुखियारी ने उदासी में रोते हुए सुबह से रात बिस्तर पर पड़े-पड़े गुजार दी आप ठाहा के लगाते वे घर के भीतर घुस रहे थे